नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 23 अगस्त 2021। इस डिस्कशन में हम 23 अगस्त 2021 का जो हमने मॉर्निंग में सुबह चार बजे Current Affair को बहुत डिटेल के साथ कवर किया था, उन्हीं Current Affair के क्वेश्चनों को हम इस डिस्कशन में एज ए टेस्ट लगाएंगे और साथ में दो क्वेश्चन पीछे के भी हम रिवाइज करेंगे। तो चलो अब इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, अगस्त 2021 में किसने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ब्रिक्स उद्योग मंत्रियों की पांचवी बैठक की अध्यक्षता की? तो पीयूष गोयल इस क्वेश्चन का सही आंसर है। फर्स्ट क्वेश्चन का ए आंसर सही है, Piyush Goyal. Next question, second question, किस राज्य सरकार ने महिलाओं के लिए सुरक्षा और आत्मनिर्भरता को बढ़ावा देने के उद्देश्य से मिशन शक्ति के तीसरे चरण की शुरुआत की है? तो आंसर क्या होगा? उत्तर प्रदेश। सेकंड क्वेश्चन का सी आंसर सही है, उत्तर प्रदेश। थर्ड क्वेश्चन, किस राज्य के चमोली जिले में 11,000 फीट की ऊंचाई पर स्थित भारत के सबसे अधिक ऊंचाई वाले हर्बल गार्डन का उद्घाटन किया गया है? तो उत्तराखंड इस क्वेश्चन का सही आंसर है। चमोली जिले में जो माना गांव है वहां पे इसका उद्घाटन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फोर्थ क्वेश्चन, किसको भारत रूसी आईटी एसोसिएशन के नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? तो आंसर क्या होगा? अनिरुद्ध बालाजी। सी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। फिफ्थ क्वेश्चन, किसने the house that She built नामक पुस्तक लिखी है? तो आंसर क्या होगा? सुरभि दहिया। डी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। Next question, sixth question, Bharat किस वर्ष तक सौ और भूकंप वेधशालाओं को जोड़ देगा? तो 2026। सी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। सेवंथ क्वेश्चन, खबरों में रहा काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो ये कहां पर है? ये आसाम में है। तो सेवंथ क्वेश्चन का ए आंसर सही है, Assam. Next question, eighth question, इनमें से किस राज्य सरकार ने औद्योगिक इकाइयों के लिए 500 करोड़ रुपए के पैकेज की घोषणा की है? तो गुजरात इस क्वेश्चन का सही आंसर है। नाइन्थ क्वेश्चन, नाटो की स्थापना कब हुई थी? नाटो का पूरा नाम क्या है? नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। तो इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उनचास में, यानी सी इस क्वेश्चन का सही आंसर है 1949। नेक्स्ट क्वेश्चन, टेंथ क्वेश्चन, इनमें से कौन आईपीएल में खेलने वाला पहला सिंगापुर का अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर बनेगा? तो आंसर क्या होगा? आंसर होगा टीम डेविड। ए इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अब इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्वेश्चन, ये दो पीछे के हैं। किस राज्य सरकार ने मक्कलाई थेडी मार्थुवाम योजना शुरू की है? तो आंसर क्या होगा? तमिलनाडु। इलेवेंथ क्वेश्चन का बी आंसर सही है, Tamil Nadu. Next question, twelfth question, किस देश के साथ भारत का व्यापार घाटा 2018-19 में तिरपन पॉइंट सत्तावन बिलियन अमेरिकी डॉलर से घटकर 2020-21 में चवालीस चवालीस पॉइंट जीरो जीरो दो बिलियन अमेरिकी डॉलर हो गया है? तो आंसर क्या होगा? चीन। डी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। तो ये थे हमारे 12 क्वेश्चन। फिलहाल इस डिस्कशन को यहीं पर रोकते हैं। Thank you.